स्टेई हेल्दी में दोस्तों आज की समय की समस्या का होना बहुत आम बात है phungal infection कई तरह के फफून की वज़े से होता है इसमें yeast प्रमक होता है मनेश में phungal infection तब होता है जब सरील के किसी हिस्से में phungal लग जाती है और यहे इतनी वर जाती है कि immune system इससे लड़न नहीं पाता है लेकिन कुछ आसान व असरतार नुस्कू की मदद से फंगल इंफेक्शन को समाप्त किया जा सकता है तो आई ये जानते हैं फंगल इंफेक्शन को खत्म करने के कुछ नुस्के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाले वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें नंबर वन एपल साइडर सिर्का एपल साइडर सिर्का किसी भी फंगल इंफेक्शन के लिए बहुत ही सफल वा असरदार उपाय है यह एंटी, माइक्रोविल, कुड़ों की उपस्तिती की वचर से इंफेक्शन को फैलाने से रोबता है और हल्की, एसेडिक, नीचर की वचर से इंफेक्शन को खत्म करने में मदद करता है इंफेक्शन की समस्तिया होने पर एक कप गर्म पानी में दो बड़े चमच पर साइडर सिरका मिला कर पीने से बहुत चल्दी फायदा मिलता है नमबर टू, सादा दही का चमतकारी प्रयोग फंगल इंफेक्शन की समस्तिया होने पर साधा दही का प्रयोग करना फायदे मंद होता है। साधा दही में मौझूद प्रोबायोटिक लेक्टिक एसिड का निर्मान करके इंफेक्शन को फैनली से रोकता है। इंफेक्शन की समस्या होनी पर साधा दही को कोटन के कपड़े में लेकर संक्रमित हिस्से पर बांध करके 20 मिनिट के लिए छोड़ दें और फिर इसे गुन-गुने पानी से साफ कर लें नियामित रूप से इस उपाय को 3-4 दिन प्रयोग करें फंगल इंफेक्शन की समस्या जड़ से समापत हो जाएगी नमबर 3- एंटी फंगल गुनों की खान लैसुन लैसुन में एंटी फंगल खुन बहुत ही अच्छी मत्रा में पाय जाते हैं जिससे यह किसी भी प्रकार के संक्रमन के लिए बहुत प्रभावी होता है इसके साथ ही इसमें एंटी बैक्टीरियल वा एंटी बायोटिक गुन भी मौजूद होते हैं जिससे यह संक्रमन को फैलाने से रोपने में मदद करता है इंफेक्शन की समस्या होने पर लैसुन की चार कली को अच्छे से कुचल कर उसमें जैतुन के तेल की आट भूल मिला कर बारीक पेस्ट बना लें और फिर इस पेस्ट को संक्रमित हिस्से पर 30 मिनिट तक लगा कर छोड़ दें और फिर हलके कुन्वने पानी से उसे साफ कर लें दो तीन दिन इस उपायों का प्रयोग करने से फंगल इंफेक्शन की समस्या जर से खत्म हो जाएगी दोस्तों फंगल इंफेक्शन के समय इन नुस्कों का प्रयोग करना काफी फाइदेमन वर लापकारी प्रयोग होता है तो दोस्तों आज के लिए पस इतना ही आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और हमारे चैनल से ऐसी ही हेल्थ से जुड़ी जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल स्टे हेल्थी को सब्सक्राइब करें